प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आइए बच्चों, आज हम नया सबक सीखने जा रहे हैं। सबक नंबर तीस, Awo Pahechane Sikke -Note, फरमाइश हिस्सा नंबर एक। बच्चों, हम हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में रुपए और पैसे इस्तेमाल करते हैं, जो आपको मालूम है। आइए हम उसके बारे में मालूमात हासिल करते हैं। बच्चों, हम हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जो रुपए और पैसे इस्तेमाल करते हैं वो दो तरह के होते हैं, एक सिक्के की शक्ल में और दूसरे नोट की शक्ल में। तो बच्चों, अब आप लोगों को मालूम हो गया है कि रुपए पैसे की दो शक्लें होती है, सिक्के और नोट। तो बताइए फिर आपने कौन-कौन सी नोटें देखी हुई है?
मिस पचास रुपए की नोट और सौ रुपए की नोट देखी है।
शाबाश, बहुत अच्छे। इसके अलावा बीस रुपए की नोट, दो सौ रुपये की नोट, पाँच सौ रुपये की नोट भी है, ये देखिए। इतना ही नहीं, अब तो दो हज़ार की नोट भी बाज़ार में इस्तेमाल हो रही है। बच्चों, आप लोगों ने अभी तमाम नोटें देखी, अब मुझे बताओ आप लोगों ने कौन-कौन से सिक्के देखे हुए हैं?
हमने एक रुपए का सिक्का, दो रुपए का सिक्का, पाँच रुपए का सिक्का और दस रुपए का सिक्का देखे हुए हैं।
बहुत खूब, बहुत अच्छे। आप लोगों को सिक्के और नोट मालूम हो गए हैं ना? तो अब मैं आप लोगों को कुछ नोट और सिक्के बताऊंगी, तुम उसको पहचानो और बताओ। तो फिर बताओ, ये कितने रुपए की नोट है?
ये दस रुपए की नोट है।
बहुत अच्छे। फिर बताओ, ये कितने रुपए की नोट है?
ये पचास रुपए की नोट है मिस।
अब बताइए, ये कितने रुपए की नोट है?
ये सौ रुपए की नोट है।
बहुत अच्छे। अब बताइए, ये कितने रुपए की नोट?
बीस रुपए की नोट है मिस।
शाबाश। अब बताइए, ये कितने रुपए की नोट?
ये दो सौ रुपए की नोट है।
अरे वाह, आप लोगों ने तो नोट बहुत सही पहचान लिया है। अब देखते हैं आप लोगों को सिक्के पहचानते आते हैं या नहीं। तो बताओ, ये कितने रुपए का सिक्का है?
ये दो रुपए का सिक्का है।
शाबाश। अब बताइए, ये कितने रुपए का सिक्का है?
ये पाँच रुपए का सिक्का है।
बताइए, ये कितने रुपए का सिक्का है?
जी, ये एक रुपए का सिक्का है।
बहुत अच्छे। अब बताइए, ये कितने रुपए का सिक्का है?
ये दस रुपए का सिक्का है।
शाबाश, बहुत अच्छे। आपने सिक्के भी बराबर पहचान लिए हैं और आप लोगों को सिक्के और नोट दोनों भी पहचानते आ रहे हैं। इसलिए हम सबक के अगले हिस्से के लिए अगली वीडियो में मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।